हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं contactor के बारे में, जिसमें power contactor and control contactor क्या होता है, power contactor and control contactor में क्या डिफरेंस होता है, और अगर फिजिकली दोनों contactor पड़े हैं तो कौन सा contactor power है एंड कौन सा control है, वो कैसे पता करें, उसके बारे में हम लोग आज इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो, सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं power contactor से। सो, जैसे ही आप ये देख रहे हो, ये है एक power contactor जो बना रहता है, डिजाइन हुआ होता है हाई लोड को स्विच करने के लिए, जैसा कि इंडक्शन मोटर्स, हीटर्स या तो फिर हेवी मशीनरीज। power contactor का जो voltage rating and current rating है वो हाई होता है। जैसे कि वोल्टेज रेटिंग है वो 415 वोल्ट से लेके 3.3 केवी तक का power contactor आता है एंड जो करंट रेटिंग है power contactor का वो 800 एम्पियर तक का आता है। अब ये power contactor की जो बॉडी रहती है उसका जो कंपोनेंट है वो हैवी ड्यूटी कंपोनेंट से बना रहता है, क्योंकि power contactor को जो हैवी ELECTRICAL स्ट्रेस जो है विस्टैंड करना पड़ता है, उसकी वजह से उसके अंदर के हर एक कंपोनेंट जो है वो हैवी ड्यूटी कंपोनेंट से बने हुए रहते हैं। अब चलिए बात करते हैं control contactor के बारे में। सो फ्रेंड्स, control contactor जो होता है वो मेनली यूज होता है control सर्किट में, यानी कि फॉर एग्जांपल इंडक्शन मोटर है उसकी कंट्रोलिंग सर्किट है, स्टार्ट और स्टॉप करना है आप इंडक्शन मोटर को तो उसका स्टार्टर सर्किट रहता है जिसमें कॉन्टेक्ट यूज होता है, normally open contact, normally close contact, indication के लिए कॉन्टैक्ट। तो वो जो कॉन्टैक्ट है उसके अंदर हैवी करंट फ्लो नहीं होता और वोल्टेज रेटिंग भी है वो भी कम रहती है। तो ऐसी जगह पे जहाँ पे आपको contactor की रिक्वायरमेंट है वहाँ पे control contactor यूज होता है। सो control contactor जो है वो लो power सर्किट में यूज होता है, जिसमें वोल्टेज रेटिंग जो है वो max to max 230 volt AC रहता है और उसका जो करंट रेटिंग है वो भी अराउंड 6 एम्पियर से लेकर 10 एम्पियर तक का ही रहता है, उससे ज़्यादा नहीं रहता है। सो control contactor जो है वो मेनली सर्किट को control करने के लिए यूज़ होता है। अब control contactor जो है वो low voltage and low current को कैरी करता है, उसकी वजह से उसका जो कंस्ट्रक्शन रहता है वो उतना रोबुस्ट नहीं रहता comparatively power contactor. Power contactor जो है वो हैवी रहता है और रोबुस्ट रहता है क्योंकि उसमें हाई ELECTRICAL स्ट्रेस जो है वो प्रोड्यूस होता है। अब चलिए बात करते हैं इन डेप्थ की, कैसे हम इसको और इजीली समझ पाए। अब फ्रेंड्स चलिए बात करते हैं कि control contactor and power contactor अगर आपके सामने फिजिकल प्रेजेंट है तो आप कैसे आइडेंटिफाई करें कि कौन सा control है और कौन सा power है। सो, सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं power contactor से। सो power contactor में जो टर्मिनल्स रहते हैं उसके उसके नोमेनक्लेचर कुछ इस तरह से होते हैं, L one, L two, L three, जो इनकमिंग जहाँ पे कनेक्ट होता है power, जो थ्री फेज आके जहाँ पे कनेक्ट होता है एज अ इनपुट, वहाँ पे उसका नोमेनक्लेचर जो रहता है वो L one, L two, L three यानी कि line one, line two and line three रहता है। और contactor का जो आउट गोइंग निकलता है वहाँ पे T one, T two and T three रहता है, यानी कि terminal one, terminal two and terminal three ऐसा आउट गोइंग में नोमेनक्लेचर रहता है, जैसे आप इधर देख रहे हो। और हम अब बात करें control contactor के बारे में, तो control contactor जो है वो फिजिकली कुछ इस तरह से दिखता है, उसका जो नोमेनक्लेचर रहता है वो so normally open and normally close contact directly NO and NC ऐसा मार्क किया होगा contactor में। अब जैसा भी control contactor है, चाहे उसमें सारे के सारे नॉर्मली ओपन यानी कि एनओ कॉन्टैक्ट हो सकते हैं, या तो फिर सारे के सारे एनसी कॉन्टैक्ट भी हो सकते हैं यानी कि नॉर्मली क्लोज कॉन्टैक्ट हो सकते हैं, या तो फिर कॉम्बिनेशन रहेगा कि भाई कुछ एनओ रहेगा कुछ एनसी रहेगा, जैसे ही आप रिक्वायरमेंट होगा उसी तरह से contactor अवेलेबल होता है। बट उसका मेन आपको आइडेंटिफाई करना है कि control है या power है, तो उसमें आप देखोगे तो आपको एन ओ एन सी ऐसा कुछ लिखा दिखेगा, तो आपको समझ लेना है कि ये जो है वो control contactor है। सो कुछ इस तरह से हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि power contactor and control contactor कौन सा है। अगर आपको कोई इंटरव्यू पूछ ले कि इसमें कौन सा power है कौन सा control है बता दो, तो आप बता सकते हैं।